Good evening everybody, let's crack UPSC CSE Hindi में आप सभी का भरपूर स्वागत है। कल क्लास इसलिए नहीं हो पाई थी क्योंकि हम पूरी तरह से तैयार थे, लेकिन ओबीएस जो सॉफ्टवेयर आप तक कक्षाएं पहुंचाने में मदद करता था <clears throat> उसमें कुछ दिक्कत आ गई थी, फ्लक्चुएशन बार-बार हो रहा था और इस कारण से क्लास नहीं ले पाए थे। तो मुझे सबसे पहले तो आप कमेंट्स करके बताइए कि वॉइस मतलब आवाज, ऑडियो और वीडियो बिल्कुल क्लियर हैं, ताकि आज की ये महत्वपूर्ण क्लास आप सभी तक पहुंच सके और आप इस क्लास के माध्यम से अपने CSAT में उस सेगमेंट को सबसे बेहतर कर सके जिसकी सभी विद्यार्थियों को सबसे अधिक आवश्यकता है। ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर हैं, धन्यवाद धन्यवाद। आज हम comprehension की शुरुआत करने जा रहे हैं। हमने परमुटेशन कॉम्बिनेशन नाम का टॉपिक कवर कराया है। आज हम comprehension शुरुआत करने जा रहे हैं बिल्कुल जीरो से, ये मानते हुए कि आज पहली बार ही पता चला कि comprehension की गद्यांश की कक्षाएं भी हमें करनी है। जीरो से स्टार्ट करते हैं, आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक मिनट का समय हम आपका लेंगे, क्योंकि इस समय आपके लिए 2025 के विद्यार्थियों के लिए हम नए साल की शुरुआत से पहले जो विद्यार्थी बिल्कुल अपना पॉजिटिव माइंडसेट 2025 के लिए बना चुके हैं, उन्हें एक बेहतर शुरुआत देने के लिए सबसे बड़ा ऑफर, जिसमें आप 50% तक की छूट और 12 महीने तक का फ्री एक्सटेंशन प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपका टारगेट 2025 है, यह ऑफर इस समय 23 दिसंबर तक अवेलेबल है। मतलब आप यदि सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं तो एक मिनिमम प्राइस में आपको यह सबसे बड़ा ऑफर मिल रहा है। लास्ट माइल प्रोग्राम इंटरव्यू की तैयारी के माध्यम से आप अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। संघर्ष आपका, साथ हमारा। Start your 2025 IAS preparation with the top educator. Bilingual batch रहेगा जीएस और CSAT के टॉप एजुकेटर्स के माध्यम से, और ये बैच लाइव हो चुका है, अभी भी आप इसमें जुड़ सकते हैं। सुदर्शन सर की इसमें कक्षाएं चल रही हैं, बाइलिंगुअल बैच है ये।
कंप्लीटली हिंदी माध्यम को डेडिकेटेड बैच भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहां मैं आपको पुनः एक बात याद दिला दूं कि जब आप किसी भी बैच को ज्वाइन करते हैं तो ऐसा कदापि मत सोचिएगा कि आपको वही बैच के अलावा दूसरी क्लासेस नहीं मिलेगी। बाकी जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उसमें यह होता है कि आप जिस बैच को लेंगे वही बैच का कोर्स मिलता है, पर Unacademy आपको देती है फ्रीडम कि आप इस बैच के साथ साथ अगले बैच, पिछले बैच, किसी टीचर की रिकॉर्डेड क्लास, लाइव क्लासेस सब कुछ देख सकते हैं। मतलब जितने टाइम का आपको सब्सक्रिप्शन दिया जा रहा है उतने टाइम तक Unacademy पर जितने भी क्लासेस हैं वो सारी कक्षाएं आप देख सकेंगे। इसलिए Unacademy आपको चॉइस देता है अपने मर्जी के एजुकेटर से पढ़ने का। तो आप बैच भले ही ज्वाइन करिए, लेकिन आप अपने कोर्सेज को अपने अकॉर्डिंग भी कवर कर सकते हैं। CSAT का बैच स्टार्ट हो चुका है और हिंदी माध्यम के डेडिकेटेड ऑफलाइन बैच 40% तक की छूट के साथ 24 दिसंबर तक ये ऑफर अभी अवेलेबल है। 30 दिसंबर 2023 को बैच स्टार्ट हो रहा है। मतलब आप मात्र 96,000 रुपीस में अपनी ऑफलाइन प्रिपरेशन कर सकते हैं। CSAT टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन कर सकते हैं और करंट अफेयर वीकली मिस मत करिए। आइए शुरुआत करते हैं comprehension गद्यांश। जीरो से शुरुआत कर रहे हैं। जो विद्यार्थी पहली बार क्लास ले रहे हैं मैं उन्हें बता दूं कि CSAT नाम का जो पेपर होता है, जो क्वालिफाइंग नेचर का है, जिसमें 200 में से 66 नंबर आपको लाने होते हैं, जिसमें 80 क्वेश्चन आते हैं, उन 80 क्वेश्चनों में 28 क्वेश्चन comprehension के आते हैं। 28 एवरेज बता रहा हूं मैं, बाकी आपको 26 से लेकर 32 क्वेश्चन के बीच में मिलते हैं। जो विद्यार्थी पहली बार UPSC का एग्जाम देते हैं, क्योंकि comprehension के क्वेश्चन बड़े होते हैं, तो पहली बार जब वो पेपर देखता है तो उसको ऐसा लगता है कि मैथ रीजनिंग तो पूछा ही नहीं, सब comprehension पूछा है, क्योंकि उसको दृष्टि भ्रम हो जाता है। कुछ मास्टर जो पहली पहली बार comprehension यूट्यूब पर पढ़ाकर बच्चों को भ्रमित करते हैं, उनको भी लगता है कि आधा पेपर comprehension का होता है, तो गलत है। comprehension के औसतन 28 सवाल आते हैं। पिछले 4-5 वर्षों में तो 27 और 28 ये आंकड़ा बिल्कुल फिक्स्ड हो गया है।
Comprehension जो आपको आएंगे वो हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम वाले होंगे। इसका मतलब हिंदी मीडियम के विद्यार्थी हिंदी में सॉल्व करेंगे और इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी इंग्लिश में सॉल्व करते हैं। मैं आपको पुनः याद दिला दूं कि comprehension में उन वीडियो से बचिएगा जहां यह दावा किया जाए कि ये तीन नियम, ये चार नियम आपके comprehension में सुधार कर देंगे। उसमें कोई डाउट नहीं कि मैंने भी ऐसा एक वीडियो बनाया, क्योंकि व्यू आ जाते, बच्चे भी क्या करें, शॉर्टकट देखते हैं तो जो आप पसंद करेंगे उसको सारी दुनिया बनाती है। लेकिन सच ये है, हकीकत ये है कि यूपीएससी ने इन तेरह वर्षों में लगभग 370 comprehension पूछे हैं और जो विद्यार्थी उनमें से लगभग डेढ़ सौ, दो सौ comprehension सॉल्व करेगा उसी भाषा में जिसमें यूपीएससी पूछती है, तब जाकर एक कंफर्ट जोन में आप पहुंच पाएंगे, तब जाकर आप सही तरीके से comprehension में कंफर्टनेस महसूस करेंगे। फिर आप सवाल करेंगे, सर आप क्यों नहीं कराते? मैं अपनी ऑफलाइन और ऑनलाइन सभी कक्षाओं में 10-10, 12-12 दिन की प्रैक्टिस कराता हूं। यूट्यूब पर क्यों नहीं करा पाता? क्योंकि यूट्यूब का मेरा जो लाल है ना, उसको मलाई चाहिए, उसको केवल ऊपरी ऊपरी पढ़ा दो, खुश हो जाता है वो, उस पे भी वो आते हैं। अगर मैं comprehension में 10 दिन की प्रैक्टिस करूंगा तो तीन कक्षाओं के बाद चौथी कक्षा में मेरे आधे से ज्यादा लाल लाली अपनी तरफ से त्याग कर देते हैं तैयारी का। तो आप मुझ पर आरोप मत लगाइए, आप अपने आप को पहचानिए कि सच में क्या मैंने इतना प्रयास किया कि चार लोगों को मोटिवेट किया कि देखो comprehension बहुत बारीकी से सर पढ़ा रहे हैं, इस कक्षा को मिस मत करिए। क्या मैंने भी कुछ दायित्व निभाए? ना मैं लाइक करता हूं, ना मैं कमेंट्स करता हूं, ना मैं शेयर करता हूं, लेकिन मास्टर कोई कोर्स अधूरा अगर छोड़ दे तो हां मैं दो चार गालियां देने के लिए तैयार रहता हूं। तो थोड़ा अपनी जवाबदेहिता भी करिए कि अच्छी चीज जब मिले तो उसका बाजार में आपके द्वारा प्रसार होना चाहिए ताकि बुरी चीज लोगों तक पहुंच न पाए। संसार में बुराई इसलिए नहीं बढ़ रही कि बुरे लोग बढ़ गए हैं, बल्कि बुराई इसलिए बढ़ रही है क्योंकि अच्छे लोगों ने अपनी जिम्मेदारियां छोड़ दी है। उन्हें लगता है कि कोई ना कोई न्याय करने वाला आएगा। इसलिए यदि आप comprehension चाहते हैं तो मैं इतना तो कंफर्म वादा कर रहा हूं कि तीन कक्षाएं मैं बहुत अच्छे से एक एक लाइन टू लाइन समझाते हुए करूंगा, लेकिन चौथी कक्षा की गारंटी तभी दूंगा जब आप मुझे उन तीनों कक्षाओं में पूरी उपस्थिति दर्ज कराएंगे और पूरी जिम्मेदारी पूर्वक सवालों के जवाब भी देंगे और इस वीडियो को प्रसारित भी करेंगे। आप इसको अपना कर्तव्य समझें या गुरु दक्षिणा, लेकिन ये करना होगा। नहीं हो सकता है तो नमस्ते, बाय बाय, आप अपने रास्ते जाइएगा, मैं कोई नया विषय लेकर पुनः पढ़ाना शुरू कर दूंगा। वापिस जीवन पर आते हैं। comprehension में 28 प्रश्न आते हैं और ये 28 प्रश्न आपको इसलिए आसान लगेंगे क्योंकि इसमें आपको दी गई जानकारी से उत्तर निकालना होता है, लेकिन इसमें पढ़ते समय लेखक के विचारों को समझना, प्रश्न की दिशा को पहचानना बहुत जरूरी है। तो आज की इस कक्षा में पहले मैं आप लोगों के सामने ये बात रख रहा हूं कि हमें comprehension पढ़ते समय किन बातों की सावधानी बरतनी है और प्रश्नों के अर्थ क्या निकाले जाएंगे। इस पूरी कक्षा को हम दो हिस्सों में बांट रहे हैं। एक हिस्से में हम बात करेंगे उन comprehension की जिनमें अजम्पशन के सवाल नहीं आते, जिसमें धारणा के प्रश्न पूछे नहीं जाते, उसमें पूछा जाता है कंक्लूजन, निष्कर्ष, कोरोलरी, उपनिगमन, निष्कर्ष पूछे जाते हैं, उपनिगमन पूछे जाते हैं, या फिर इंटरफेरेंस पूछा जाता है, परिणाम पूछा जाता है, संदेश पूछे जाते हैं कि क्या संदेश है, सारांश पूछे जाते हैं कि क्या सारांश है। हम एक उस टाइप में इस पर दो कक्षाएं देंगे और एक कक्षा हम लेंगे अजम्पशन की। लेकिन यदि आपने मेरा साथ दिया और बिल्कुल पूरी उपस्थिति दर्ज कराई तो मैं आपको वादा कर रहा हूं कि मैं इसमें 10 कक्षाएं भी लूंगा और इसमें गारंटी ले रहा हूं मैं, गारंटी ऑनलाइन, आप रिकॉर्ड कर लो कहीं भी, जो 10 कक्षाएं कर लेगा comprehension में, comprehension में 28 सवालों में 20 सवाल सही की गारंटी मैं दूंगा। पिछले 4 वर्षों में जब भी पेपर आया है तो शायद यूट्यूब पर मैथ्स और रीजनिंग सॉल्व करने के लिए ढेरों लोग खड़े हो गए, लेकिन comprehension में सटीक जवाब देने में आप अगर ढूंढ लीजिएगा, हमारे अलावा अगर किसी ने दिया होगा पेपर के बाद आंसर तो बता दीजिएगा। comprehension में पूरी सटीकता के साथ, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ मैं इसलिए उतर पाता हूं क्योंकि मुझे पता है कि इसका उत्तर यही क्यों आएगा और उसके पीछे का कारण है मैंने जो प्रैक्टिस यूपीएससी के सवालों से की है उससे यह पहचान लिया है कि वो जानना क्या चाहता है।
तो दो हिस्सों में हम इसको पढ़ेंगे, एक हिस्से में हम अजम्पशन पढ़ेंगे और दूसरे हिस्से में हम बिना अजम्पशन वाले क्वेश्चनों को पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कुछ थ्योरी की। सभी लोग कॉपी पेन निकाल लीजिए, अगर कॉपी पेन रखोगे तो और भी बढ़िया है, नहीं रखोगे तो ऐसी कोई दुख वाली बात नहीं, बाद में लिख सकते हो। सबसे पहले टाइटल डालेंगे, गद्यांश को हल करने के महत्वपूर्ण नियम। गद्यांश को हल करने के महत्वपूर्ण नियम, important rules for solving the comprehension. गद्यांश को हल करने के महत्वपूर्ण नियम, important rule for solving the comprehension. पहला, पहला नियम, गद्यांश के प्रश्नों के उत्तर, गद्यांश के प्रश्नों के उत्तर केवल गद्यांश पर आधारित होने चाहिए, केवल गद्यांश पर आधारित होने चाहिए। Answer of the comprehension should be based only on the comprehension. आइए जरा इस बात को मैं समझाता हूं। हम जब कई बार comprehension पढ़ते हैं, गद्यांश पढ़ते हैं, तो वो हमारे द्वारा निर्माण की गई विचारधारा से अलग हो सकते हैं और इसका प्रभाव या इसका परिणाम कई बार ये हो जाता है कि हम लेखक की बात सुन ही नहीं रहे हैं और हमारे दिमाग में जो पॉइंट है वही समझा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए कि एक लेखक गद्यांश में यह बताने जा रहा है कि भारत ने अपने आधुनिक काल में जो विकास को प्राप्त किया है उसमें बहुत बड़ा श्रेय एलपीजी का है, या हो सकता है कि वो एलपीजी, जिसको हम उदारवाद, वैश्वीकरण, निजीकरण नाम देते हैं, लिबराइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन नाम देते हैं, हो सकता है लेखक उसका आलोचक हो, लेकिन हम अपने दिमाग में केवल उसकी तारीफ लेकर बैठे हो। तो आप उसके बारे में क्या सोचते हैं इसके आधार पर आप उत्तर मत दीजिएगा, बल्कि सबसे ज्यादा जरूरी है कि comprehension में क्या बताया गया है। comprehension जो बताएगा तुम्हारे सोच के लिए, तुम्हारे उत्तर को निकालने के लिए केवल उतनी जानकारी ही आपकी सीमाओं का निर्माण करेगी।
वे लाल लाली जो उस जानकारी के अलावा कुछ और सोचकर जवाब देंगे, उनके उत्तर की गलतियां ज्यादा होगी। तो पहला बड़ा सरल नियम है कि जब भी आप गद्यांश के प्रश्नों के उत्तर देंगे तो आप केवल अपने आप को उस गद्यांश की दायरे में सीमित करेंगे। यदि आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपके उत्तरों में सटीकताएं हमेशा ही कम रहेगी। मैं जब भी गद्यांश के उत्तर निकालता हूं तो लेखक क्या कह रहा है वही मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। मेरी बात ध्यान से सुनना। जैसे मान लीजिए कि एक गद्यांश है जिसमें लिखा गया है कि वर्तमान में वैश्विक वन्य जीवों की जनजातियां विलुप्तता की कगार पर पहुंच रही है, जिसका सबसे बड़ा कारण है उन वन्य जीवों के आवास में होने वाला विखंडन, हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। इन आवास के विखंडन के कारण वन्य जीव अपना जीवन चक्र भली भांति पूरा नहीं कर पाते और उनकी जनसंख्या धीमे धीमे कम होती जाती है। अब मान लीजिए कि ये comprehension था। लेखक ने पूछा कि बताइए कि वन्य जीवों के विलुप्ति का वर्तमान कारण क्या है। अब आप में से किसी ने पढ़ लिया है, समझ लीजिए उसने पढ़ा है कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, उसने पढ़ा है प्रदूषण हो रहा है, लेकिन लेखक ने अपने गद्यांश में ना ग्लोबल वार्मिंग वर्ड यूज किया है ना प्रदूषण। वो तो उसका आंसर बताना चाह रहा है आवास का विखंडन। तो कई बार लाल लाली ये सोचने लग जाते हैं कि भाई दुनिया वाले कह रहे हैं तो गलत थोड़ी कह रहे होंगे, दुनिया वाले जो कहे वो सही अपनी जगह पर है। लेकिन comprehension के प्रश्नों का आंसर जब आप निकालेंगे तो आप उस लेखक के विचारों के आधार पर ही निकालेंगे। ये पहला नियम बिल्कुल गांठ बांध दीजिएगा कि आपके प्रश्न का उत्तर गद्यांश की सीमाओं का उल्लंघन नहीं करेगा। और यदि आप गद्यांश की सीमाओं से परे सोच रहे हैं तो आप अपनी सोच को सुधारिए, आप उसके अंदर ही सोचने की आदत डालिए। दूसरा, अगर हम बातचीत करते हैं गद्यांश के प्रश्नों में दूसरे नियम की, जब भी हम प्रश्नों को हल करते हैं तो कई बार विकल्प में विकल्प में कठोर या एक्सट्रीम शब्द यूज किए जाते हैं। एक्सट्रीम या कठोर शब्दों का उपयोग किया जाता है, जैसे केवल, हमेशा, सभी। केवल, हमेशा, सभी, निश्चित ही, ऐसे शब्द जहां पर विकल्पों में आ जाए, विकल्पों में अगर इस प्रकार के प्रश्न कहीं पर आ जाते हैं तो याद रखिएगा कि ऐसे विकल्प बहुत विरले ही सही होंगे, बहुत विरले ही सही होंगे। सौ में से कोई एक आध सवाल मैं ऐसा दिखाऊंगा जहां ऐसा सवाल सही हो रहा है, जहां केवल शब्द, सभी शब्द, मात्र शब्द, हमेशा शब्द था। तो जहां भी ऐसे एक्सट्रीम वर्ड यूज किए जाए विकल्पों में, आप उन विकल्पों को लगभग हटा दीजिए कि ये तो सही नहीं हो सकता। आप जब उन विकल्पों को हटा देंगे तो हमें और सही विकल्प तक पहुंचने में मदद मिलती है। एक तीसरी बात जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गद्यांश के प्रश्नों को, गद्यांश के प्रश्नों को हल करते समय निगमनात्मक विधि के स्थान पर, निगमनात्मक विधि के स्थान पर आगमनात्मक विधि का उपयोग किया जाए। आप कहेंगे सर ये क्या कह रहे हैं? मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इंडक्टिव मेथड की जगह पर डिडक्टिव मेथड को यूज करिए। इंडक्टिव मेथड की जगह पर डिडक्टिव मेथड को यूज करिए। ध्यान से सुनना मेरी बात। ये मत ढूंढिए कि क्या सही है, मत ढूंढिए कि क्या सही है, पर जो विकल्प गलत है उसको हटा दीजिए। मतलब आप सीधे सच की खोज मत करिए, सत्य को मत ढूंढिए, बल्कि चार विकल्पों में तीन विकल्पों के गलत होने की गारंटी दीजिए। अगर आप चार विकल्पों में तीन विकल्पों के गलत होने की गारंटी पर पहुंच गए तो आपके उस चौथे विकल्प में गलती होने की गुंजाइश नहीं है। कई बार विद्यार्थी क्या करते हैं कि उन्हें लग रहा है कि बी सही होगा, बी सही होगा, इस बात पर गौर मत करो। आप अपने आप को सेटिस्फाइड कराओ, जवाब दीजिए ए क्यों गलत है, सी क्यों गलत है, डी क्यों गलत है। और अगर आप इस सवालों का जवाब नहीं दे सकते हैं तो आपका comprehension, आपकी स्टडी, आपके सॉल्व करने के तरीके में अभी भी कॉन्फिडेंस नहीं है।
वो विद्यार्थी जो तीन विकल्पों को गलत साबित करने की क्षमताओं में आ जाए, जिस दिन तीन विकल्पों को गलत साबित करने की तुम्हारी औकात हो जाए, मान लेना कि comprehension अब तुम्हारे अंदर आ चुका है। Comprehension में सही क्या है इससे ज्यादा जरूरी है कि गलत क्या है, ये आइडेंटिफाई जो कर लेंगे वो बचे हुए सत्य विकल्प तक पहुंचेंगे। तो हम जब इन प्रश्नों को हल करेंगे तो हम ये दावा करेंगे कि ये गलत है क्योंकि इसमें ऐसा है, सी गलत है क्योंकि उसमें ऐसा है, बी गलत है क्योंकि उसमें ऐसा है। और अगर ये हम बताने की क्षमता रखते हैं, इसका मतलब हम comprehension के हर विकल्प को बारीकी से समझ पा रहे हैं। चौथा नियम, चौथा नियम, प्रश्न के आधार पर गद्यांश के कुछ हिस्से महत्वपूर्ण होते हैं। आप कहेंगे सर ये क्या बातचीत है, आइए समझते हैं। प्रश्न के आधार पर गद्यांश के कुछ हिस्से महत्वपूर्ण होते हैं। समझना, अगर आपका, आपका एग्जामिनर आपसे कंक्लूजन पूछ रहा है, अगर आपका एग्जामिनर आपसे निष्कर्ष पूछ रहा है, या आपका एग्जामिनर आपसे इन्फरेंस पूछ रहा है, इन्फरेंस परिणाम पूछ रहा है, या आपका एग्जामिनर कोरोलरी पूछ रहा है, उपनिगमन पूछ रहा है, तो इसमें पूरे गद्यांश से कौन सी गारंटेड बात निकल कर आ रही है? गारंटेड परिणाम, गारंटेड बात, मतलब ऐसी कोई बात जिसमें आप ये दावा कर सके कि सर मुझे नहीं पता कि वो क्या बोलना चाह रहा है, लेकिन ये बात तो जरूर बोल रहा है। और अगर आप ये बता सकते हैं कि हां ये बात तो वो गारंटेड बोल रहा है, तो आप बता दीजिएगा कि वही निष्कर्ष है, वही उपनिगमन है और वही कोरोलरी है। सिंपल सा कहने का अभिप्राय बस इतना सा है कि जब भी इस प्रकार का प्रश्न आपके दिमाग में आएगा, आपके पेपर में आएगा, तो आप तनाव मत लीजिए। सीधा तीनों का मतलब है गद्यांश से निकाला जाने वाला गारंटेड परिणाम, गद्यांश से निकाली जाने वाली ऐसी बात जिस पर कोई शक नहीं कर सकता, जिस पर कोई विवाद नहीं कर सकता, जिस पर मैं आप सब लोग कहेंगे हां भाई ये बात तो निकल रही है। इसे कहेंगे कि हम कंक्लूजन तक पहुंचे हैं, हम इन्फेरेंस तक पहुंचे हैं या हम कोरोलरी तक पहुंचे हैं। लेकिन जब कोई आपसे पूछना चाह रहा है कि इस गद्यांश का संदेश क्या है, इस गद्यांश का मैसेज क्या है, तो याद रखिएगा गद्यांश के संदेश का मतलब होता है कि लेखक अंतिम रूप में, लेखक अंतिम पंक्तियों में किस ओर जा रहा है। हमेशा संदेश में अधिकतर जगह पर लेखक अपने बात को अंत कहां कर रहा है, इसको कहते हैं संदेश। जैसे मान लीजिए मैं आपके सामने एक बात कर रहा हूं कि देखिए जो लोग 2025 तक एग्जाम के लिए तैयार होना चाहते हैं उन विद्यार्थियों को आज से तैयारी के लिए लगना होगा, अन्यथा सिलेबस बहुत बड़ा है और हर बार की तरह वे विद्यार्थी पुनः गलती कर बैठेंगे कि अपने सिलेबस को प्रॉपर समय नहीं दे पाएंगे। इसलिए जो विद्यार्थी 25 के लिए आज से तैयारी करेगा उनके सफलताओं में संभावनाएं बहुत अधिक होती हैं और जरूरी है यूपीएससी में तैयारी के लिए पर्याप्त समय का मिलना। तो मैंने इस पूरे बातों में क्या संदेश देना चाहा है? यूपीएससी की तैयारी के लिए प्रॉपर समय को मिलना। अधिकतर विद्यार्थी प्रॉपर समय नहीं दे पाते हैं, वो इसलिए क्योंकि वो समय पर तैयारी नहीं कर पाते हैं। तो संदेश में लेखक वास्तविक रूप में इस बात की ओर इशारा करना चाहता है कि महोदय लेखक कहां ले जा रहा है, उसी को आप उसका संदेश समझेंगे। संदेश का मतलब होता है वह किस विषय पर चिंतन कर रहा है और उसकी ओर भविष्यवर्ती क्या बात बताना चाहता है। संदेश एक साधारण से अर्थ में कहे तो उसके द्वारा बताया गया एक ऐसा कथन जो उसे भविष्यवर्ती परिणाम की ओर या किसी समस्या के समाधान की ओर ले जाने की क्षमता रखता है। लेकिन गद्यांश का सारांश पूछा जाए तो आप उस सरल सी बात को कैसे संक्षिप्त में बता सकते हैं, जिसको कहते हैं गागर में सागर भरना। यदि आपके अंदर यह क्षमता है गागर में सागर भरने वाली, तो निश्चित ही आप एक बेहतर संदेश को निकाल सकते हैं।
कंक्लूजन, इन्फेरेंस और कोरोलरी, आपको परिणाम बताना है कौन सी बात गारंटेड निकलती है, संदेश में वो कहां जाना चाहता है। ऐसे शब्दों को समझते हुए उत्तर देना है। आइए प्रैक्टिस करने से पहले पुनः दोहरा दूं मैं, आप गद्यांश के प्रश्नों के उत्तर केवल गद्यांश पर आधारित होंगे। एक्सट्रीम शब्द आएंगे विकल्पों में तो वो गलत होते हैं। तीन को गलत साबित करने की आदत डालेंगे और प्रश्न के आधार पर गद्यांश की बातें बदलती जाएगी, हमें कहा क्या पूछा गया है। लेकिन इस पूरी कहानी में मैंने अजम्पशन के कोई भी प्रश्नों को अभी बताया नहीं है, क्योंकि अजम्पशन के प्रश्न तब सॉल्व करेंगे जब उसकी थ्योरी मैं समझाऊंगा। तो अभी हम अजम्पशन को छोड़कर बाकी सवालों के जवाब दे रहे हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के गद्यांशों की प्रैक्टिस। कुछ लोगों का एक बेसिक सवाल होता है, सर पहले प्रश्न पढ़े कि गद्यांश? मेरे हिसाब से अगर एक ही सवाल है तो प्रश्न पढ़ सकते हैं पहले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपको पता रहेगा कि क्या करना है। और यदि किसी गद्यांश में दो से तीन सवाल पूछे गए हैं, चार पांच सवाल पूछे गए हैं, तो आप गद्यांश को बढ़िया से पढ़िए। पढ़ना भी सीखना है, कई सारे लाल लालियों को पढ़ते नहीं आता है। तो मेरी रिक्वेस्ट है, आज जो मैं पढ़ूंगा, अब हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम के बच्चे अगर क्लास देख रहे हैं तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे इंग्लिश में comprehension पढ़ते चलना, क्योंकि मैं हिंदी में पढ़ूंगा ताकि कोई एक लैंग्वेज में ही और एक हाथ comprehension में इंग्लिश में भी पढ़ के दिखाऊंगा। आप जितना ज्यादा पढ़ते समय सावधानी क्या बरतेंगे ये समझ लीजिए बस। देखो, जब हम कोई चीज रीड कर रहे होते हैं तो रियलिटी में हम अपने दिमाग में उस पढ़ी हुई चीज का इमेज बना रहे होते हैं। कुछ लोगों में ये इमेज निर्माण बहुत फास्ट होता है, कुछ लोगों में स्लो। मैं आपको बस इतनी रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप जब comprehension को पढ़े तो थोड़ा धीमी रफ्तार से पढ़े। आप समाचार पत्र नहीं पढ़ रहे कि बस पढ़ना है, आप उसे इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि आप उसके प्रति अपने मस्तिष्क में एक अर्थ निकाल सके, समझ सके। और अगर ऐसा नहीं हो पाया तो आपने comprehension को पढ़ने में जो समय दिया वो भी बर्बाद हुआ और आप उत्तर तक नहीं पहुंचेंगे। तो थोड़ी सी रफ्तार धीमे रखिएगा। मैं गारंटर बैठा हूं, 28 सवालों में 20 सवाल की एक्यूरेसी दूंगा यदि आप बस ईमानदारी पूर्वक मेरी बातों को फॉलो करना। मैं कोई दो तीन नियमों के आधार पर उत्तर नहीं निकालूंगा, ये तो बस शुरुआती बात मैंने समझाई है। अब हम धीमे धीमे comprehension को हल करते समय अपनी थ्योरी को बता बनाएंगे।
उन लोगों से सावधान रहना। उन लोगों से किन से? आजकल मार्केट में कुछ ऐसी चीजें हो जाती है, तीन नियम। अब वो बदमाश व्यक्ति उन तीन नियमों के आधार पर या उन तीन नियमों से हल होने वाले पांच comprehension लेकर आ जाएगा और कहेगा देखा ये पांच comprehension दो मिनट में हल हो गए, क्योंकि वो तीन नियम उन्हीं पांच के लिए लग सकते थे। अगर आप चाहते हैं कि यूपीएससी के तेरह वर्षों के comprehension आपकी पकड़ में आए तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, नहीं तो गधे और घोड़े में यूपीएससी के संसार में डिफरेंस नहीं होता। इसलिए जरूरी है आप उसके लिए प्रॉपर तरीके से माइंडसेट बनाइए कि मुझे कंप्लीट comprehension सॉल्व करने, और कहीं इधर उधर के नहीं, किसी गंदे टेस्ट सीरीज के भी नहीं कहूंगा मैं, यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के। जो विद्यार्थी यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के comprehension में सटीक उत्तर निकाल के दिखा देगा, समझ जाना कि वो 2024 के प्रीलिम्स में भी सटीक उत्तर निकालने की योग्यता रखता है। आइए प्रारंभ करते हैं पहला comprehension, और सीखना पढ़ना कैसे पढ़ते हैं वो भी बहुत जरूरी है। ध्यान से सुनिएगा, मैं पढ़ रहा हूं। यद्यपि मैंने बहुत सी पुरानी परंपराओं एवं प्रथाओं को त्याग दिया है, एक लेखक बोल रहा है हमसे, और मैं उत्सुक हूं कि मैं भारत की मैं उत्सुक हूं कि भारत स्वतः उन सभी बेड़ियों को उतार फेंके जो बांधती है, रोकती है, उस उसके लोगों को विभाजित करती है और उनमें से अधिसंख्या लोगों का दमन करती है तथा शरीर एवं आत्मा के स्वतंत्र विकास को रोकती है। यद्यपि मैं ये सब चाहता हूं, फिर भी अपने आप को अतीत से पूरी तरह काटना नहीं चाहता। मुझे अपनी महान विरासत पर गर्व है जो हमारी रही है और है भी, और मैं सचेत हूं कि मैं भी हम सभी की तरह उस अटूट श्रृंखला की कड़ी हूं जो इतिहास के उषा काल, इतिहास की सुबह के भारत के अविस्मरणीय अतीत से संबद्ध है। ध्यान से सुनना, लेखक कहना चाह रहा है मैंने वो पुरानी परंपराएं और प्रथाओं को त्याग दिया है। लेखक कह रहा है मैंने त्याग दिया है, और आगे कहता है और भारत ने भी उन प्रथाओं और पुरानी परंपराओं को त्याग दिया है। लेकिन पुरानी परंपराओं को त्यागने का मतलब मैं अपनी विरासत को नहीं त्याग रहा हूं, मैं अपने इतिहास को नहीं त्याग रहा हूं, क्योंकि लेखक आगे कहता है अतीत से मैं पूरी तरह नहीं जा रहा हूं, क्योंकि मुझे अपनी महान विरासत, मुझे अपने महान अतीत पर गर्व है। हाँ, लेकिन कुछ पुरानी परंपराएं, प्रथाएं हैं, मैंने उन्हें त्याग दिया है। और क्यों त्यागा है? क्योंकि वह देश में जो रोकती हैं, बांधती हैं, लोगों को बांटती हैं और बहुत सारे लोगों का दमन करती है। वे शरीर और आत्मा के स्वतंत्र विकास को रोकती है। यूपीएससी का comprehension है, बड़ा मजेदार comprehension है। लेखक चाहता है कि भारत अपने को अतीत के बंधनों से मुक्त करे। लेखक चाहता है कि भारत अपने को अतीत के बंधनों से मुक्त करे, क्योंकि क्योंकि वह भूतकाल के औचित्य को नहीं समझ पा रहा है। यह गलत है, क्योंकि उसने लिखा है बेचारे ने, मुझे गर्व है और मैं सचेत हूं, मैं जानता हूं कि हम सभी तरह के उस अटूट श्रृंखला की कड़ी है, उसी इतिहास का हम आज सुबह का दिन है, मैं जानता हूं इतिहास के हर पहलू को। तो ये जो विकल्प है उसने पूरी तरह से विकल्प में जो बात बताई वो comprehension से अलग है, इसलिए हो नहीं सकता। ऐसा कुछ नहीं जिस पर गर्व किया जा सके। वो बोल रहा है अपनी महान विरासत पर गर्व है मुझे, क्यों नहीं है, महान है वो, ऐसा कुछ नहीं। हम कहेंगे महोदय गलत है, comprehension में तो ऐसा बोला ही नहीं है। उसकी भारत के इतिहास में रुचि नहीं है, इसीलिए तो अगर रुचि नहीं होती तो वो कहां बोल रहा है, इसलिए तो कह रहा है मैंने पुरानी परंपराएं प्रथाएं त्याग दी हैं और मैं भारत को भी इसलिए त्यागने के लिए कह रहा हूं क्योंकि वह भारत में यह समस्या उत्पन्न करती है, लेकिन मुझे इतिहास पर गर्व है। इसका मतलब उसे रुचि है। महोदय मैंने ए, बी और सी गलत साबित कर दिया, अब दावा है मेरा, दावा है, मुझे नहीं पता, लेकिन गारंटेड। वे उसके भौतिक और आध्यात्मिक, भौतिक का मतलब शारीरिक, भौतिक का मतलब शारीरिक, आध्यात्मिक का मतलब आत्मीय, भाई यही तो बोलना चाह रहा है वो। भौतिक, फिजिकल और स्पिरिचुअल, उसके भौतिक और आध्यात्मिक विकास को रोकती है। देखो ना, वो शरीर और आत्मा के स्वतंत्र विकास को रोकती है। उसके भौतिक, भाई शरीर की जगह भौतिक शब्द लिखा जा सकता है, ऐसे शब्द का उपयोग करने से आप ये आरोपित नहीं कर सकते लेखक को। यही तो रीजन दे रहा था वो।
ये उसके भौतिक और आध्यात्मिक विकास को रोकती है। बहुत ही मजेदार comprehension है। यदि आप मेरी बात समझ पा रहे हैं तो शायद ही इससे अद्भुत comprehension कोई होगा जो आज के शाम की शुरुआत कर सके। अभी मैं एक और comprehension पढ़ूंगा। The author wants India to free itself from the shackles of the past because they inhibit his physical and spiritual development. अभी मैं ही पढ़ रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। अभी पहला comprehension के बाद अभी एक और comprehension पढ़ रहा हूं और सीखना, मजा आएगा आज आपको। आप कहोगे कि बताओ हम जिस दुख से ग्रसित थे वो इतना सरलता से समाप्त हो सकता था यदि हमने बारीकी से हर चीज सीखी हो। सभी लोग ध्यान देंगे। विश्व की बाल मृत्यु में लगभग पांचवा भाग भारत का है। पहली लाइन बता रहा है, दुनिया में पांच बच्चे अगर भुखमरी से, सॉरी, बाल बच्चे मरते होंगे तो उसमें एक बच्चा भारत का होता है। बीस परसेंट भारतीय बच्चे विश्व में जितने बच्चे मरते होंगे, संख्या के आधार पर यह दुनिया में सर्वाधिक बाल मृत्यु है। अगर नंबर के आधार पर देखा जाए तो किसी देश में बच्चों की मृत्यु के आंकड़े सबसे भयानक हैं। सोलह लाख प्रति वर्ष, सोलह लाख बच्चे बाल्यावस्था में ही मर रहे मर रहे हैं भारत में। इनमें से आधे से अधिक के जीवन की पहले महीने में ही मृत्यु हो जाती है। चिंता का विषय है कि ये बच्चे अपने जन्म के पहले महीने में आधे बच्चे मर जाते हैं। जैसा कि अधिकारियों का विश्वास है, कुछ ऑफिसरों ने इस पर काम किया। इसका कारण यह है कि स्तनपान और इम्यूनाइजेशन से संबंधित आधारभूत स्वास्थ्य आचरण के प्रसार के लिए कदम नहीं उठाए गए। मतलब इन बच्चों के दूध के लिए, स्तनपान के लिए और इनके वैक्सीनेशन में उतना बेहतर काम नहीं हो पाया है। ये रीजन पता चला। इसलिए आपको अब एक आइडिया भी लगेगा कि अच्छा, भारत की सरकार इसलिए इतना काम करती है। साथ ही ध्यान से सुनना, साथ ही दो दशमलव छह करोड़ की विशाल गर्भधारण योग्य जनसंख्या, महिलाओं की बात कर रहा है अब ये, ऐसी महिलाओं की जो गर्भ धारण करती हैं, जो बच्चों को जन्म देने वाली महिलाएं हैं, जो वयस्क महिलाएं हैं, गर्भावस्था और प्रसव पश्चात के संकटपूर्ण समय के दौरान देखभाल से वंचित बनी रहती है। मतलब बच्चे के जन्म देने के बाद उस महिला के खान पान पर, उस महिला के स्वास्थ्य पर जो ध्यान होना चाहिए था, उस पर वो ध्यान नहीं है। इसमें बाल विवाह का प्रचलन, युवतियों में एनीमिया, रक्त की कमी और किशोर अवस्था की स्वच्छता। ये जो पीरियड आते हैं, पीरियड के समय जो उनको डाई, जिस तरीके की स्वच्छता उन्हें रखनी चाहिए, जिस तरीके से उन्हें चीजें मिलनी चाहिए, स्वच्छता पर विशेष ध्यान न होना भी शामिल है, जो सभी बाल मृत्यु दर को प्रभावित करते हैं। मतलब उसने दो रीजन दिए, एक तो बच्चों के अंदर मृत्यु का कारण है स्तनपान और इम्यूनाइजेशन की प्रॉब्लम, लेकिन बाल मृत्यु में यह भी एक बड़ा कारण है कि जो गर्भ धारण करने वाली महिलाएं हैं उनके स्वास्थ्य पर, उनके स्वच्छता पर, या फिर उनसे जो छोटी-छोटी चीजें हैं जो खास करके गर्भ धारण के बाद होनी चाहिए थी, उन पर ध्यान नहीं देना भी बाल मृत्यु दर को प्रभावित करता है। लेखक ने इस पूरे गद्यांश में हमारे देश में बाल मृत्यु दर उसके कारणों का बड़ा विस्तार से वर्णन किया। बहुत ही ऐसा comprehension है जो हमें समझ में आना चाहिए। साधारण है, बिल्कुल साधारण। आइए जरा देखें, उपयुक्त परिच्छेद से कौन सा निर्णायक इन्फेरेंस, अनुमान निकाला जा सकता है, कौन सी ऐसी बात निकाली जा सकती है जिसमें महोदय आप दावा कर सकते हैं कि ये तो होगा ही, बाकी आप जो माने वो रहेगा, लेकिन ये रहेगा ही। पहली बात, बहुत से भारतीय निरक्षर हैं, ये सच है, लेकिन ये comprehension में नहीं है। मैं कहूंगा कि ये गलत होगा क्योंकि इसके बारे में गद्यांश में कहीं जानकारी नहीं है। मुझे आप बताएं तो सही, पूरे गद्यांश में मेरा लेखक कहां कह रहा है निरक्षरता के बारे में, कहां उसने साक्षरता, निरक्षरता, ज्ञान, अज्ञान की बात कही है। उसने तो स्तनपान, इम्यूनाइजेशन और महिलाओं के गर्भ धारण करने वाली महिलाओं के स्वास्थ्य की बात कही है। तो मैं कहूंगा कि दावा है मेरा, ये तो नहीं होगा महोदय। भारत की जनसंख्या अति विशाल है और केवल सरकार ही लोक स्वास्थ्य सेवाओं का प्रबंधन नहीं कर सकती। पूरे गद्यांश में वो आपसे इस बारे में चिंतित है कि भारत की जनसंख्या बहुत बढ़ गई है, कहीं नहीं है। वो बता रहा है बाल मृत्यु के आंकड़े, वो बता रहा है उसके पीछे के कारण, और उसने अपने comprehension में भारत की विशाल जनसंख्या और सरकार की स्वास्थ्य सेवाओं पर अभी कोई आरोप नहीं लगाया है, प्रबंधन की बात नहीं की है। हाँ, अवसंरचना की कमी की बात जरूर की है कि आधारभूत स्वास्थ्य आचरण नहीं है, और उससे भी ज्यादा ऐसी जगह पर उसने अवसंरचना पर भी फोकस किया है, लेकिन प्रबंधन के बारे में उसने कोई आरोप नहीं लगाया।
मातृ स्वास्थ्य तथा बाल स्वास्थ्य सेवाओं को, मतलब महिला माता के स्वास्थ्य को और बच्चे के स्वास्थ्य के लिए जुड़ी हुई सेवाओं को एकीकृत करना होगा, जोड़ना होगा, उनको आसानी से पहुंचाना होगा। इस समस्या को प्रभावी रूप से हल कर सकता है। जी हां, क्योंकि माता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तो स्तनपान होगा। बाल्य अवस्था अगर आपको बेहतर करनी है, बच्चों की मृत्यु को बचाना है, तो उसने लिखा है कि ये भी वो कारक है जो बाल मृत्यु को प्रभावित करते हैं, तो हमें इस पर काम करना पड़ सकता है। ये बात तो गारंटेड है। गर्भधारण योग्य महिलाओं का पोषण, गर्भधारण योग्य महिलाओं का पोषण बाल मृत्यु दर को प्रभावित नहीं करता। अरे लिखा है सभी बाल मृत्यु दर को प्रभावित करते हैं, ये तो गद्यांश के खिलाफ है, ये तो हो ही नहीं सकता है। दावा है कि इस सवाल का जवाब केवल और केवल सी होगा। पुनः आपको याद दिलाऊं, केवल एक दो comprehension से खुश मत हो जाना, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। अभी एक शुरुआती लेवल के comprehension है, लेकिन जैसे जैसे अभी हम और आगे बढ़ेंगे और आपको आइडिया लगेगा कि अच्छा इसे ऐसे हल करना था। अभी मैं तीसरा comprehension खुद पढ़ रहा हूं और फिर आप लोग ट्राई करेंगे ताकि फिर मैं आपको बता सकूं कि कैसे हमें पढ़ना और हल करना है। ध्यान से सुनिएगा। कुछ लोगों का विश्वास है, कुछ लोगों का विश्वास है कि नेतृत्व एक ऐसा गुण है जो या तो जन्म से होता है या बिल्कुल नहीं होता। लेखक कह रहा है कुछ लोग ऐसा मानते हैं। यह सिद्धांत मिथ्या है। लेखक कह रहा है यह सिद्धांत झूठा है जो ये लोग सोचते, क्योंकि नेतृत्व की कला अर्जित की जा सकती है और अवश्य ही सिखाई जा सकती है। यह खोज युद्ध के समय में की गई है और प्राप्त परिणाम प्रशिक्षकों को भी आश्चर्य में डाल सकते हैं। बाएं जाने या दाएँ जाने के विकल्प का सामना होने पर हर सैनिक जल्दी ही समझ जाता है कि किसी भी तरफ जाने का एक त्वरित निर्णय लेना ही अंतहीन चर्चा में लगे रहने से बेहतर है। मतलब इस कंफ्यूजन में लगे रहना, करूँ या न करूँ, बाएँ जाऊँ दाएँ जाऊँ, बल्कि सैनिक ये समझ लेता है मौत हर जगह पर है, हमें कहीं भी जाना है तो अपने आप का बेहतर परफॉर्मेंस करना है। जैसे यूपीएससी की तैयारी करने वाला लाल लाली सोचता ही रहता है करूँ कि नहीं करूँ, होगा कि नहीं होगा, प्लान बी करूँगी प्लान सी करूँ, और ये फिर चर्चाओं में जीवन यापन करता है जो कभी सफल नहीं हो पाता।
किसी भी दिशा का एक दृढ़ चुनाव कर ले और उसमें सही होने का तब भी सहयोग हो सकता है, जबकि कुछ ना करना लगभग निश्चित तौर पर गलत है। मतलब आप अगर कुछ भी नहीं करेंगे तो वो तो गारंटेड मिस्टेक है, लेकिन आप कुछ ना कुछ कर रहे हैं तो भी वो एक बार बेहतर माना जाएगा। लाल लालियो लेखक ने नेतृत्व पर बात कही है, लेखक लीडरशिप के बारे में बात कर रहा है कि वो अर्जित की जा सकती है, सिखाई जा सकती है और लोगों के रिजल्ट हमें अचंभित कर देते हैं। और इसका उदाहरण भी दिया, जैसे एक सैनिक। Some people believe that leadership is a quality that is either innate or not present at all. This theory is false because the art of leadership can be acquired and must be taught. This discovery has been made in times of war and the results obtained can surprise even the trainers. Faced with the choice of whether to go left or go right, every soldier quickly understands that making a quick decision to go either side is better than engaging in endless discussion. If you make a firm choice in any direction, there may be a chance of being right in it, even when doing nothing is almost certainly wrong. इस परिच्छेद में लेखक क्या बताना चाहता है, क्या बताना चाहता है भी? नेतृत्व को केवल युद्ध के अनुभव से ही सिखाया जा सकता है। ऐसा गंदा व्यक्ति है जो ये आंसर बताएगा, वो बेचारा तो उदाहरण दे रहा था कि हमने युद्ध के दौरान किए प्रयोगों से अनुभव किया कि हम उसे सिखा सकते हैं। नेतृत्व को केवल युद्ध के अनुभव से सिखाया जा सकता है, मेरा लेखक ने ऐसा दावा नहीं किया है, उसका ये विचार नहीं है, बल्कि वो ये दावा कर रहा है कि नेतृत्व जन्मजात नहीं होता, नेतृत्व को अर्जित भी किया जा सकता है, साथ ही सिखाया भी जा सकता है। लेखक ने यह मत दिया है, नेतृत्व की कला अर्जित की जा सकती है और अवश्य ही सिखाई जा सकती है। मैं कहूंगा ये उसका गारंटेड मत है, पर आगे देखते हैं। अभी प्रशिक्षण के परिणाम दिखाते हैं कि अपेक्षा से अधिक लोग नेतृत्व अर्जित कर लेते हैं। उसने कहा है कि परिणाम प्रशिक्षकों को आश्चर्य में डाल सकते हैं। आश्चर्य में डालने का मतलब वो नेतृत्व अधिक सीख गया ये नहीं है, हाँ आश्चर्य उसे हो सकता है अधिक सीख गया हो, या फिर उसके नेतृत्व की क्षमता जो वो उतना सोच रहा था उससे बेटर परफॉर्मेंस किया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि नेतृत्व बहुत ज्यादा ही सीख लिया, ये जरूरी नहीं है। आश्चर्य जरूर होता है उसे यह अगर विकल्प नहीं होता मेरे पास तो एक बार यह विकल्प भी मैं चुन सकता था। कठिन प्रशिक्षण के बावजूद बहुत कम नेता बनते हैं, ऐसा तो कहीं से कहां तक हमारे लेखक ने कहा नहीं कि नेता बनते हैं कि नहीं, पर उसने कहा कि नेतृत्व को सिखाया जा सकता है, नेतृत्व को अर्जित किया जा सकता है। महोदय, इसका उत्तर केवल और केवल आएगा, क्योंकि मुझे इसलिए कंफ्यूजन नहीं है क्योंकि एज इट इज ये बात मैंने अपने लेखक के शब्दों में देखी है। मैं बार-बार कह रहा हूं, आप अपने मस्तिष्क को कहिए कि इधर उधर मत दौड़ो, लेखक क्या बोल रहा है उस पर फोकस करो और बताओ कि उत्तर क्या होगा। आइए जरा देखते हैं अगला comprehension जिसे आप लोगों को हल करना है। मैं चाहूंगा कि सभी लोगों के पास एक मिनट का टाइम हम दे रहे हैं, आप इसे स्टार्ट करिए। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। पूरी ईमानदारी से पढ़िए प्लीज, धीमे पढ़िए, कहीं जल्दबाजी मत करिए, कहीं जल्दबाजी मत करिए। स्टॉप। आइए जरा देखें कितने लोग बात समझ पाए हैं। इधर ध्यान देना, बहुत ही खूबसूरत comprehension है। खनिज तेल, मिनरल ऑयल, पेट्रोलियम जिसकी हम बात करते हैं, खनिज तेल समुद्र में रहने वाले लघु जीवों के मृत शरीर और पौधों से पैदा होता है। उद्गमित शब्द लिखने पढ़ने की जरूरत नहीं, उद्गमित का अर्थ दिमाग में आ रहा है तो कहो पैदा होता है। हम सरल शब्द उपयोग करेंगे तो दिमाग जल्दी सेंस निकालेगा। मतलब इन छोटे जीवों से बनता है। लाखों वर्षों के दौरान समुद्र तल में मृत जीवों का विशाल ढेर जमा हो जाता है। मतलब लाखों वर्षों में छोटे छोटे जीव जंतु जो समुद्र के हैं वह नीचे की ओर मरकर जमा हो जाते हैं तथा समुद्री लहरें उन्हें बालू और गाद के आच्छादन से ढक देती है। समुद्र से आने वाली बालू और गाद उनके ऊपर बैठ जाती है। फिर ये कठोर होने के कारण ये खनिज, ये जो खनिज जो भी बालू है, अवसादी शैलों में बदल जाते हैं। फिर ये जो उसके ऊपर बालू है ये एक प्रकार से चट्टान बन जाती है और प्रभावी रूप से ऑक्सीजन को बाहर रोक देती है और अब अंदर ऑक्सीजन जाने नहीं देती, जिससे तल में इकट्ठा समुद्री जमाव का पूर्ण अपघटन रुक जाता है। मतलब अब जो पूरी तरह से डीकंपोजिशन हो रहा था, जो सूक्ष्म तत्वों में टूट रहे थे, अब वो अपघटन डीकंपोजिशन खत्म हो गया, बंद हो गया, ऑक्सीजन नहीं जा पा रही है। अवसादी शैल की परतें और मोटी होती जाती हैं। अब वो चट्टान उसके ऊपर और मोटी जमाव के कारण और मोटी होती जाती है और भारी होती जाती है, हेवी होती जाती है। उनका दाब उष्मा उत्पन्न करता है और उस हेवीनेस के कारण उन पर एक हीट पैदा होती है दबाव के कारण, और वो लघु मृत शरीर जो कि अब डीकंपोज नहीं हुए थे, कच्चे तेल के रसायन में बदल जाते हैं, एक ऐसी प्रक्रिया के अंतर्गत जो आज भी जारी है। इस comprehension में लेखक ने हमें कैसे निर्माण होता है कच्चे तेल का, इसका बेहतर तरीके से वर्णन करके दिया है। बड़ा अद्भुत मैं कहूंगा comprehension है। शायद साइंस में भी इतना खूबसूरत तरीके से कोई comprehension नहीं मिलेगा जिसमें इतनी क्लैरिटी के साथ बताया होगा। तो पेट्रोल का निर्माण कैसे होता है, डीजल कैसे बनता है, ये छोटे-छोटे समुद्री जीव, पेड़ पौधे नीचे दबे, उनके ऊपर रेत आ गई, फिर लगातार वो चट्टान में बदली, ऑक्सीजन के जाने को रोक दिया, फिर वो मोटी होती चली गई और जब उस मोटाई के कारण दाब पैदा हुआ तो उनका शरीर पेट्रोल और डीजल में बदल गया। आइए देखें सवाल क्या है इसमें।
अवसादी शैल, अवसादी शैल तेल जमाव के निर्माण का कारण बनते हैं, क्योंकि अवसादी शैल के नीचे तेल का निर्माण इसलिए हो रहा है क्योंकि वहां दाब उत्पन्न होता है। इसके नीचे कोई लवणीय दशाएं नहीं होती, यह गद्यांश में है ही नहीं, गद्यांश में नहीं है, क्योंकि गद्यांश में दिया ही नहीं ऐसा कि उसके नीचे लवण की कितनी दशाएं थी। मैं कहूंगा महोदय ये तो दिया ही नहीं है। यह अपने नीचे जमा मृत जैव पदार्थों में कुछ घुली हुई ऑक्सीजन जाने देती है। अरे बकायदा लिखा है प्रभावी रूप से, इफेक्टिवली ऑक्सीजन को बाहर रोक देती है। इफेक्टिवली शब्द बहुत अलग है, कहीं से कहां तक भी नहीं। शायद अंग्रेजी में हमारे टीम ने कोई दूसरा ही प्रश्न डाल दिया। मैं क्षमा चाहूंगा इंग्लिश माध्यम के विद्यार्थियों से। ऊपरी शाही, ऊपरी शाही मतलब अपर, ऊपर की सेडिमेंट्री रॉक्स अवसादी परत का भार ऊष्मा उत्पादित करता है। महोदय, अवसादी शैल की परतें और मोटी और भारी हो जाती हैं, उनका दाब ऊष्मा उत्पन्न करता है, इस बात में कोई डाउट नहीं है, और इसीलिए उन शैल के नीचे तेल का निर्माण होता है। इनमें ऐसे पदार्थ होते हैं जो मृत जीवों को तेल में परिवर्तित करने हेतु आवश्यक रासायनिक प्रक्रियाओं को तीव्र करते हैं। क्या अवसादी शैल में कोई ऐसे रसायन उसने बताए कि अवसादी शैल में क्रोमियम होता है, सोडियम होता है, जिसके कारण ऐसा कुछ होता है? ऐसा comprehension में वर्णन नहीं है। महोदय, इस comprehension में इस प्रश्न का उत्तर केवल और केवल ऑप्शन सी होगा। बड़ा मजेदार है, यदि आप comprehension को समझ पा रहे हैं, यकीन मानिए बहुत बहुत ही मजेदार सवाल होते हैं। यदि आप अपनी सीमाएं, अपने मस्तिष्क को गद्यांश के अंतर्गत रखें और लेखक की बात को समझ जाए। जो लेखक की बात को समझेगा उतना ही उत्तर आसानी से निकाल पाएगा। अगले comprehension के लिए आपके पास एक मिनट का समय है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको पढ़िए और फिर सवाल का जवाब दीजिए। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब।
जो लोग आने जाने वाले हैं उन पर गौर मत करिए, आप अपने बिल्कुल वीडियो पर फोकस करिए। दिखा दीजिए अपने पुरानी पीढ़ी को कि आप में वो ताकत और जोश है जिसके बारे में वो कभी सोच नहीं सकते थे। दिखाइए अपनी क्षमताओं को यदि आप सच में ईमानदारी से मेहनत कर रहे हैं। स्टॉप। आइए, आदतों का पालन करने में कोई हानि नहीं जब तक कि वे आदतें हानिकारक ना हो। बुरी आदतें ना हो तो उसको फॉलो करने में कोई दिक्कत नहीं है। वास्तव में हम में से अधिकांश लोग आदतों के पुलिंदों से शायद कुछ अधिक ही व्यवस्थित होते हैं। आदतों के कारण हम अरेंज हो जाते हैं। हैबिट है साढ़े सात बजे मास्टर आएगा हम पढ़ेंगे। हैबिट है शाम छह बजे मास्टर एक महत्वपूर्ण खबर पर चर्चा करेगा। हम अपनी आदतों से मुक्त हो जाएं तो जो बचेगा उस पर शायद ही कोई ध्यान देना चाहेगा। भाई मेरी जो आदत है, मेरे पढ़ाने का जो तरीका है, मेरी जो हैबिट है, जो लाल लालियों को बोलने का तरीका है, जो पढ़ाने और एक्सप्लेन करने का तरीका है, वो मेरी आदत है। और अगर मैं उसको हटा दूं तो शायद लोग मुझ पर ध्यान नहीं देंगे। हमें अपनी आदतों से मुक्त हो जाए तो जो बचेगा उस पर शायद ही कोई ध्यान देना चाहे। हम इनके बिना नहीं चल सकते। वे जीवन की प्रक्रिया को सरल बनाती है। इनमें से हम बहुत सी चीजें अपने आप करने में समर्थ होते हैं आदतों के कारण, जिन्हें यदि हम हर बार नया और मौलिक विचार देकर करना चाहें तो अस्तित्व एक संभव उलझन बन जाएगा। मतलब अगर हम अपनी उसी आदत के अनुसार काम न करें और हर हर दिन कुछ नया करने की कोशिश करें तो वास्तविक रूप में जिंदगी बहुत कठिन हो जाएगी। इसलिए आदतें हमारी जिंदगी को, हम इसके बिना नहीं चल सकते, जीवन की प्रक्रिया को सरल बनाती हैं। अगर हम ऐसा ना करके हर दिन नया करने की कोशिश करेंगे तो हम अपनी जिंदगी में उलझ कर रह जाएंगे। लेखक का सुझाव है कि आदतें, बताएं आप लोग मुझे कमेंट्स करके, लेखक का सुझाव है कि आदतें क्या करती हैं।
अद्भुत और मजेदार सवाल हैं। हम कहेंगे कि महोदय हमारे जीवन को कठिन करती हैं, ये तो गद्यांश के खिलाफ है, मैं साबित कर रहा हूं कि ये नहीं होगा। हमारे जीवन में सटीकता लाती है, ये सही हो सकता है, लेकिन मेरे लेखक ने मेरे comprehension में एक्यूरेसी पर कोई बात ही नहीं कही। उसने तो केवल सरलता पर बात कही, सिंप्लीफाई पर बात कही, उसने एक्यूरेसी और सटीकता के बारे में कोई वर्णन नहीं किया है, हमारे गद्यांश में नहीं है, गद्यांश में नहीं है, ये गद्यांश के विपरीत जा रहा है। हमारे लिए जीना आसान करती, भी सरल को क्या कहोगे आप? सिंप्लीफाई, सिंप्लीफाई करती हैं, इजी करती हैं, नहीं तो हम उलझनों में फंस जाएंगे हर बार नया करने के चक्कर में। हमारे जीवन को मशीन बनाती है, ये भी सही हो सकता है, लेकिन लेखक ने ऐसा कोई वर्णन नहीं किया है कि हमें वो मशीन बनाती है। हो सकता है कुछ लोग जिन्होंने आदतों के बारे में पढ़ा होगा वो कहेंगे कि हाँ उसमें मैंने पढ़ा था, वहां बोला था उसने कि आदतें मशीन बना देती है, लेकिन लेखक ने यहां ऐसा नहीं कहा। लेखक तो आदतों का समर्थक है। कई बार ये गलतियां विद्यार्थी कर बैठते, उन्हें लगता है मैंने जो पढ़ा था वो सही था। भाई हो सकता है वो सही होगा, लेकिन comprehension में लेखक के अंतर्गत ही हमें उत्तर देना है। इसलिए लेखक ने कहा कि वो जीवन की प्रक्रिया को सरल करती है। और वास्तविक रूप में हर चीज अगर आप हर दिन नया करने की कोशिश करोगे तो वो कभी भी बेहतर नहीं हो पाएगी और जिंदगी उलझनों में फंस जाएगी। अभी एक और comprehension, हिम्मत मत हारिएगा, अभी बहुत अद्भुत comprehension है, ध्यान से सुनना। कठिन सवाल है, आज की एंडिंग कठिन सवाल से कर रहे हैं। पुनः आपको मैं एक मिनट का समय दे रहा हूं, आप पढ़िए और फिर मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है।
स्टॉप राइटिंग या स्टॉप रीडिंग प्लीज। आइए जरा लेखक के विचारों को समझते हैं। सफल लोकतंत्र राजनीति में व्यापक रुचि और भागीदारी पर निर्भर करता है। कौन सी डेमोक्रेसी सक्सेसफुल है? ऐसी डेमोक्रेसी सक्सेसफुल है जहां बड़े लोग लेवल पर लोग पार्टिसिपेट करते हैं और इंटरेस्ट दिखाते हैं, तभी वो सफल हो पाता है। और उसमें मतदान एक जरूरी पार्ट है, मतदान एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है। जानबूझकर इस प्रकार की रुचि न रखना मतलब मतदान न करना, और मतदान न करना एक प्रकार की अंतर्निहित अराजकता है, एक प्रकार की अपने अंदर लोकतंत्र के प्रति नकारात्मक विचार है। यह स्वतंत्र राजनीतिक समाज के लाभों का उपभोग करते हुए अपने राजनीतिक दायित्व से मुख मोड़ना है। मतलब लेखक उन लोगों को बात कर रहा है कि आप अगर जानबूझकर मतदान नहीं कर रहे, जबकि आप फ्री थे, आप मतदान करने जा सकते थे, लेकिन आप वोटिंग करने नहीं गए, तो एक प्रकार से आपने अपने राजनीतिक दायित्वों का निर्वहन नहीं किया और जो लाभ आप इस लोकतंत्र में अर्जित कर रहे अपनी बात बता पाते हैं, आप जो भी फैसिलिटीज प्राप्त कर पा रहे हैं, ये आप कहीं ना कहीं उन लाभों के लिए अपने जिम्मेदारियों से मुख मोड़ रहे हैं। आइए लेखक क्या कहना चाहता है, परिच्छेद किससे संबंधित है, तेजी से कमेंट्स करिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। खुले तौर पर लेखक ये बताना चाह रहा है कि राजनीतिक दायित्वों से मुख मोड़ना है मतदान न करना। तो लेखक मतदान की जिम्मेदारी बता रहा है। लेखक बताना चाह रहा है कि मतदान करना या आपका दायित्व है, आपकी ड्यूटी है, बिल्कुल हो सकता है। मतदान का अधिकार, लेखक ने मतदान के अधिकारों पर कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया कि ये कैसा अधिकार है।
या यह अधिकार कब मिला, या इस अधिकार की क्या बातचीत है, ऐसा लेखक ने कहीं पर भी चर्चाएं नहीं की है। कहीं पर भी चर्चाएं मतदान के अधिकार की नहीं है, बल्कि मतदान करने की जिम्मेदारी की बातचीत है। मतदान की स्वतंत्रता, इस पर हल्की सी बात ये कही है कि जानबूझकर नहीं करोगे, मतलब दायित्वों से मुख मोड़ रहे हो, तो स्वतंत्रता इनडायरेक्टली उसने नहीं बताई, प्रत्यक्ष रूप से नहीं बताई है। राजनीति में भागीदारी का अधिकार, राजनीति की सफलता, लोकतंत्र की सफलता में भागीदारी इंपॉर्टेंट है, पर राजनीति में भागीदारी की जगह पर राजनीति में या लोकतंत्र में मतदान की बातचीत है। पूरी तरह से केवल और केवल एक ही हो सकता है, क्योंकि मैं बाकी तीनों को गलत साबित करके दिखा सकता हूं। पुनः सीखिए, और मैं पुनः बता दूं कि जब भी comprehension के प्रश्नों को हल करें तो प्लीज तीनों को गलत साबित करने की आदत डालिए। इस वीडियो को आप अपने मित्रों तक पहुंचाइए। इस वीडियो की सफलता ही अगले वीडियो की तीव्रता को बढ़ाएगी। कल 2025 के विद्यार्थियों के लिए साढ़े सात बजे हम एक महत्वपूर्ण चर्चा करेंगे। वो रणनीतिक चर्चा होगी, वो तैयारी के समय की चर्चाएं होगी, और भी बहुत कुछ उसमें हम बातचीत करेंगे। बाकी हम जल्द ही बाकी इकोनॉमिक्स की कक्षाएं जो आप बार-बार कह रहे हैं, मैं एक ही बड़ी इकोनॉमिक्स की क्लास का मैराथन आप तक पहुंचाऊंगा, बहुत अद्भुत और मजेदार तरीके से। तो बिल्कुल तनाव मुक्त रहिए। इकोनॉमिक्स मैं आपके एग्जाम में जाने से पहले अद्भुत तरीके से पूरा करके दूंगा। सभी को best of luck, bye. Like share जरूर कर दीजिएगा प्लीज।